राधे राधे, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम जानेंगे बैकुंठ चतुर्दशी के दिन चौदह दीपों का दान कैसे और कहाँ करना चाहिए। तो वीडियो को शुरू करते हैं। में जो दीप दान होता है, माताएँ सुबह घाट पर स्नान करने जाती हैं तो वहाँ दिया लगा देती हैं। शाम को तुलसी के क्यारा में मुख्य दरवाजे पे दीपदान कर देती हैं। केवल कार्तिक के महीने में ही पूरे महीने जो दीपदान होता है वो शाम के समय या सुबह के समय होता है। और पूरे कार्तिक के महीने में केवल एक ऐसा दिन होता है जिस समय शाम को दीपदान नहीं होता, बल्कि मध्य रात्रि में दीपदान होता है। वो है बैकुंठ चतुर्दशी। इस दिन मध्य रात्रि में दीपदान का फल है। पूरे कार्तिक महीने में एक ही दिन ऐसा होता है जिस दिन मध्य रात्रि में दीपदान का महत्व होता है। दीपावली पर जो दिए लगाए जाते हैं, ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन, एकादशी पे जो दीपदान किए जाते हैं, सात, ग्यारह, इक्कीस दिए का। बैकुंठ चतुर्दशी का जो दिन है, इस दिन इस दिन रात्रि को ग्यारह बजे से लेकर साढ़े बारह बजे के बीच में दीपदान होता है और चौदह दियों का दीपदान होता है। इन दीपों को कहाँ लगाना है, इसकी विधि मैं आपको बता रही हूँ। आप एक दिया वहाँ पर लगाएँगे जहाँ आपका पानी का स्थान है, मतलब जलाशय, कुआँ, जहाँ आप पीने का पानी यूज़ करते हैं, वहाँ पर एक दिया रख दें और एक दिया को तुलसी के क्यारे के पास, बाकी बचे हुए दीपक को आप अपने घर के बाहर लगा दें। ये सब दीपक आपको बैकुंठ चतुर्दशी की रात्रि को ही लगाना है। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होंगी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।